दोस्तों कव्वे का घर में आना शुब माना जाता है या आशुब माना जाता है इस तरह का जो सस्पेंस है वो हमारे दिमाग में भरा हुआ रहता है लेकिन कव्वा एक ऐसा प्राणी है जो हर किसी के घर कभी न कभी तो आता ही है और दोस्तों कव्वे का आना शुब भी हो स करता है ९े तो उसके द्वारा दिये जाने वalज संकेत पर निर्भर करता है लेकिन आधिक तर लोगों की दिमाग में कवे को लेकर के कुछ बुरे खयाल ही आते हैं या अशुब संकेत को देने वाला कव्वा होता है इस बात को दिमाग में बिठाएवे होती हैं जैसे कि कई लोग कई लोगों को यदि कववा छूपी ले या कववे से स्पर्ष हो जाए तो लोग जो है लोगों को ये भ्रांती बन में रहती है कि कववा यदि स्पर्ष कर ले तो हमेश रान करना चाहिए तुरम्त क्योंकि हम आज़ प्रष हो जाते हैं अशुद्ध हो जाते हैं और कववे का स्पर्ष करना हमारे लिए बहुत ही अशुब होता है ऐसे माननेता लोगों के दिमाग में होती है लेकिन दोस्तों ये एक रहस्य है कि कववा शुब है या अशुब है कववे का हमारे घर में आना मंडेर पर आना छट पर आना कववे का दिखना ये सब चीजें जो हैं हमारे लिए कितनी अशुब हैं या शुब हैं वाकिय में क्या ये शुबता का संकेत है ये अशुबता का है ये एक रहस्य है और इस रहसे को मैं आज आपके सामने उजागर करूँगा इस वीडियो के मातिम से पशरते आप से एक रिक्वेस्ट है कि हमारी इस वीडियो को यदि आप आए हैं देख रहे हैं आपके सामने रखने वाला हूँ और इस रहसे को जानने के बाद कववे की प्रती आपकी जो मानसिता है और जो रहसे है वो एकदम बदल जाएगा आपकी मानसिता बिलकुल चेंज हो सकती है इसलिए बड़े ध्यान से इस वीडियो को देखिए आए जानते हैं डेटेल्स में झाला हूँ झाला हूँ आपने दोस्तों कववे को रास्ते में आते जाते कई बार देखा होगा लेकिन लोगों की माननता है कि कववा अस प्रश है उसको जिदे छूबी लें तो स्टान करना चाहिए अशूबता का संकेत कववा देता है लेकिन ऐसा नहीं है दोस्तों बहुत सारे ऐसे रहसे हैं जो की अशुबी हैं और शुबी है कववा कई प्रकार के संकेत हमारे जीवन में देता है। तो इसका क्या शुब और क्या आशुब संकेत होता है, इस बात को में आपको बताने वाला हूं। आपको जानकारे होगी कि कव्वा जो है संपूर्ण भविष्य को देखने वाला होता है कव्वे के अंदर भविष्य को देखने की शक्ती होती है हर किसी के भविष्य को देख सकता है साब साब और इसलिए कव्वे का ये भविष्य देखना एक शुब माना जाता है घर पर आना कववे का या फिर छत पर आना या घर के सामने ग्रिल आदी पर या पेड़ आदी पर या कहीं पर भी घर के सामने आकर के बैठा है तो कववे का बैठना उटना और कववे का आना शुबही माना जाता है दोस्तों यदि कव्वा आपको बरतन में कभी आते जाते या घर में या कहीं भी यदि पानी पीते हुए दिखाई दे तो इस बात का संकेत होता है उसका पानी पीना कि यदि आपने देख लिया पाणी पीते हुए कववे को तो यह संकेत होता है कि आपको निकट भविश्य यानी जल्दी ही आपके भविश्य में आपको बहुत सारा धन प्राप्त होने वाला है धन का लाब होने जा रहा है उसी प्रकार से यदि आप कववे को दाना खाते हुए देख ले कहीं भी चाय घर में हो चाय बाहरो तो ये एक शुबता की निशानी है वो कवव खाना खाते हुए आपको एक संकेत देता है कि आपके घर और आपके जीवर में अनेक प्रकार की समर्द्धियां प्रविश करने वाली है आपको कई प्रकार के धनलाप और समर्द्धियां मान सम्मान आपको मिलने वाला है दोस्तों यदि कव्वे का जुंड बहुत सारे कव्वे यदि आपको सोर मचाते हुए दिखाए दें आपके छट पर आ जाएं या कहीं और बहुत सारे कव्वे बहुत सारा शोर मचाते हुए दिखाएं आकास मंडल में दिखाए दे हैं या पिर जमिन पर बैठे दिखाए दे हैं या आपके छत पर घर पर कहीं भी बहुत सारे कवे आ करके शोर मचा रहे हों काओ काओ कर रहे हों तो ये एक अशुबता का संकेत भी कव्य देते हैं, ये एक अशुबता है, ऐसा देखने पर इसका संकेत होता है और इसका मतलब होता है कि उस मालिक पर जिसकी छत पर या जिसके आंगन पर या जिसकी प्रॉपर्टी पर ये वो कव्य यदि चिला रहे हैं, तो उसके मालिक प पर किसी प्रकार की कोई आर्थिक स्तिती खराब होने वाली है आर्थिक स्तिती का संकट प्रवेश करने वाला है या फिर शाररीक रूप से बहुत भेंग कर संकट आने वाला है तो उसका निवारण आप कर सकते हैं पहले निवारण के लिए चाहें तो आप हमसे स्पेशली प चरण परश कर ले अचानक से उडता हुआ आए और पैरों के पास से निकल जाए या पैरों को छूँ ले या पैरों के पास खड़े होकर उड़ जाए तो यी इस बात का संकेत कोवा देता है आपके जितने भी काम रुके थमें या जितने थेव आप सब चल पड़ेंगे रुके हुए काम जो है सब बन पड़ेंगे आप मुकद में आदी किसी भी ख्षित्र में आप जीतने वाले हैं आपको विजेश्री प्राप्त होने वाली है इस बात का संकित है और यदि दोस्तों आपको कोई क्राओ यानि की कववा आपको कहीं मुक में खाना लिए रोटी इत्यादी कुछ भी जो उसका खाना है वो खाना लिए हुए उड़ता हुआ दिखाई दे बैठा हुआ दिखाई दे आपके घर में दिखाई दे या आता हुआ दिखाई दे और अब उसकी situation में यदि आप उसे देख लें तो इसका संकेत साप साप होता है आपके लिए कि ये नरदेश देता है कि आपके जीवन में कई प्रकार के ऐसे नए नए मोके आपको मिल ले वाले हैं सफलता प्राप्ति के लिए बहुत बहुत सारी opportunities आपको मिलने वाली है और उन opportunities पे आपको घरा उतरना है दोस्तों यदि कवा आपके आंगन पर आकर के यदि काओं काओं करने लगे कुछ बोलने लगे आपके आंगन पर आंगन के सामने पेड़ पर ग्रिल्स पर या फिर मुंडेर पर या आपके घर के पास में यानि कि आपको स्पस्टूप से वो दिखाई दे रहा है और वो आ आपके ही प्रोपर्टी के अंदर काउं काउं कर रहा करके तो इसका मतलब यह है कि आपका किसी प्रकार का कोई महमान आपके घर में आने वाला है और महमान का आना का मतलब है कि भगवान का आना और भगवान का मतलब होता है कि जहां भगवान आते हैं वहां लक्षमी भी आत किन्तों मित्रों इस बात का भी आपको ध्यान रहना चाहिए कि कववा यम्राच का धूत भी होता है इसलिए कई प्रकार के अशोव संकेद भी करता है इस चीज़ को भी आपको ध्यान में लेकर चलना चाहिए जैसे कि कववा यदि किसी स्त्रिया प्रुष के या किसी के भी यदि सर पर बैठ जाए आकर के अचानक से उड़ता हुआ आकर के सर पर बैठ जाए तो ये एक बहुत भेंकर गंभीर संकट का संकेद है यानि कि ऐसे व्यक्ति के ओपर शारिर्क रूप से बहुत भेंकर यानि कि संकट आ सकते हैं वो संगेत करता है कि आपको बचना चाहिए ऐसे भेंकर गंभीर संकटों से यदि कुछी प्रकार का कोई भी यदि ऐसा माहोल बन रहा है तो उससे बच करके चटें और आपने आपको सेव करें अपने ग्रहों को शान्त करें या अपने इस्ट देव आदी की आराधना करके आप अपने आप से बच सकते हैं तो सर पर बैठने वाला या अचानक से आ करके बैठ जा या सर को छूले इस प्रकार से ये संकेट स्पश्टूप से होते हैं कि आपको किसे न किसी प्रकार का बहंकर संकट गेरने वाला है यदि दोस्तों सुखे पेड़ पर यदि आपको कववा बैठा हुआ दिखाई दे आते जाते कभी भी कहीं भी यदि सूखे पेड़ पर बैठा हो कववा तो वे इस बात का संकित माना जाता है कि आपके घर या आपके शरीर पर किसी प्रकार का कोई भयानक रोग आने वाला है रोग का सूचक होता है तूटी हुई पेड़ की डाल पर यदि कववा बैठा हुआ दिखाए दे तो अनिक प्रकार के या किसी प्रकार के कानूनी पचड़े में पढ़ने का संकित मिलता है जहां से उभरना बड़ा कष्ट में हो सकता है दोस्तों सकुन शास्त्र की अनुसार सुबसंकित भी कववा देता है जैसे कि पहले भी आपको बताए और अभी भी मैं आपको बता रहा हूँ जैसे कि सूर्योदे के समय यदि घर के सामने कववा आकर के बोले काउ काउ तो इसका मतलब है कि आपको मान, पद, प्रतिष्टा, धनलाप और एश्वर ये सब ही प्राप्त होने वाले है घर के सामने आकर के सूर्योदे के समय सुबसुबस कववा बोले तो ये सब भूमे को खोदता हुआ दिखाए दें कहीं पर भी कैसे भी तो इसका संकेत आपके लिए होता है कि आपको खुब सारी धन, मान, पद, प्रतिष्टा और संपत्ति की प्राप्त होने संपत्ति प्राप्त होने वाली बहुत जलती तो यह आपके लिए सुपशुकेत है यदि दोस्तों कहीं आप जा रहे हैं किसी काम से या किसी काम को पूर्ण करने के लिए या किसी भी तरीके से आप अपने कारे सफलता के लिए कहीं जा रहे हैं और आपको कवे की आवाज पी जो जिस कारे के लिए आप जा रहे हैं चाहिए वो जौब है या जिसी बिजनस या किसी कारे के लिए आप जा रहे हैं तो आपको निशित ही वो आपका कारे बनेगा और पीशे से आने वाली जितनी भी समस्याएं है या चल रही समस्याएं सारी जो है शानतों की यह बहुत अ कव्वा यदि आपको चोच में खाना लिये दिखाई दे तो धनलाब और आपको निश्यत ही कोई कीमती वस्तु आपको प्राप्त होने वाली है। कववा यदि पानी पीते दिखाई दे, तो किस्मत खुलने वाली है, और अनेक प्रकार के सफलताएं जल्दी ही आपके हाथ लगने वाली है, आपको सफलताएं हासिल होने वाली है, यदि कववा पीट पिछे से आते हुए दिखाई दे आपको, तो लाब का संकेत होता है, आ आई तरफ से आते हुए और बाई तरफ को यदि कव्वा निकल जाए तो यदि जिस यात्रा में आप जा रहे हैं और जिस कारे को सफल करने के लिए आप यात्रा कर रहे हैं वो कारे आपका निश्चित ही सफल होगा ऐसा संकेत देता है लेकिन दोस्तो जो लोग क्योंकि सभी के जीवन में कभी न कभी यात्रा होती है और ऐसी यात्रा चाहे चोटी हो चाहे बड़ी यात्रा का मतलब कहीं जाना किसी कारे की सफलता के लिए कहीं जाना होता है विक्ति हर एक विक्ति को तो ऐसी situation के लिए या जिस कारे को आप सफल करने के लिए यात्रा कर रहे हैं और आप चाहते हैं कि उस कारे में मैं सफल हूँ तो उससे पहले कहीं आपको यदि कववा दिख जाए या कववे का कहीं होता है वास या कहीं कववे होते हैं किसी जगह पर तो ऐसी जगह पर आपको चाकर कि या आपके घर में ही आजा कववा तो आपको निश्य थे उस कववे को दही और चावल का मिसरत भोग लगाना चाहिए कववे को दही और चावल का भोग लगाने से आपके कार सफल होते है कववे को पित्रों का भी सुरूप माना जाता है इसलिए पित्र प्रस्टा आपको हमेशा करना चाहिए कभी भी कववा आये तो उसे रोटी इत्यादी जरूर देनी चाहिए या श्राद्धों में आपको चो है रोटी इत्यादी या जो भी कुछ बनना पड़ा है पित्रों के लिए वो सब आपको परोसना चाहिए भोग लगवाना चाहिए इससे आपके पित्र भी प्रसन्न होते हैं और पित्रों के प्रसन्नता से संतान की प्राप्ति अच्छी संतान की प्राप्ति धन बैभव और आयुश दिरगायु स्वस्त सरी ये सबी प्राप्त होता है तो दोस्तों ये आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमारे इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीज़ेगा ताकि हम इस तरह की वीडियो की नर्डिवेक्ष्ण आप तक पहुचा सके राधे राधे जैसे क्ष्णा